सो हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बात करेंगे कि हमको आफ्टर इफेक्ट में अगर स्नो फॉल इफेक्ट क्रिएट करना है तो हम उसको कैसे कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले आफ्टर इफेक्ट्स को ओपन कर लेना है। एक न्यू न्यू कंपोजिशन यहाँ पे हम स्टार्ट कर लेते हैं। उसके बाद में क्या करेंगे, हम यहाँ पे एक जो है न्यू सॉलिड लेयर क्रिएट कर लेते हैं। सो, आप चाहें तो अपनी कोई क्लिप भी यूज कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे सॉलिड लेयर क्रिएट करके दिखा देता हूँ। मैं आप, आपको क्लिप भी इंपोर्ट करके दिखा दूंगा बाद में। तो करना क्या है, यहाँ पे हमको जो है अपने इफेक्ट्स में जाना है और एक इफेक्ट को सर्च करना है, उसका नाम है सीसी पार्टिकल वर्ल्ड। उसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेते हैं अपनी क्लिप के ऊपर में। ड्रैग एंड ड्रॉप करने के बाद में ये कुछ आपको इस तरीके से कुछ दिखेगा। ये देखिए, आपको आ, मैं प्ले करके दिखा देता हूँ। ये देखिए। सो अब करना क्या है, अब हमको जो है यहाँ पे सबसे पहले अपने पार्टिकल्स में जाना है और पार्टिकल्स में जाने के बाद में कुछ चीज़ों को हम यहाँ पे एडजस्ट करते हैं। ठीक है, पार्टिकल आने के बाद में क्या करना है, यहाँ पे जो है बिगिनिंग से हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखिए फेडेड स्पेयर लगा देते हैं। उसके बाद में हमको करना क्या है, यहाँ पे अपना जो है बर्थ साइज है उसको यहाँ पे एडजस्ट कर देना है। उसको हम कर देते हैं zero point one double zero, हमने इसके यहाँ पे बर्थ साइज कर दिया है। देखिए यहाँ पे चेंजेस होते जाएंगे जैसे जैसे मैं चेंज करूँगा। डेथ साइज भी हम यहाँ पे जो है पार्टिकल्स का चेंज कर देते हैं। डेथ साइज भी हमने चेंज कर दिया है। उसके बाद में यहाँ पे हम जो अपने पार्टिकल का कलर वाइट कर देते हैं, ये कुछ इस तरीके से, और उसका डेथ कलर भी वाइट कर देते हैं। सो देखिए अब इतना चेंजेस करने के बाद में ये कुछ इस तरीके से हमको नज़र आएगा। अब जो है कुछ और चेंजेस इसमें हम लोग करेंगे। उससे पहले हम जो है चलते हैं अपने फिजिक्स में। फिजिक्स में जाने के बाद में जो ये एनिमेशन है इसको हम चेंज करके कर देते हैं जेड साइडवेज, ठीक है। और इसकी जो है वेलोसिटी है, वेलोसिटी को भी हम थोड़ा सा यहाँ पे चेंज कर देते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर लीजिएगा जब आप अपना काम करना इस पर स्टार्ट करेंगे तो, ठीक है। ग्रेविटी भी हम थोड़ा सा यहाँ पे चेंज करेंगे, तो ग्रेविटी को मैं रखता हूँ, ठीक है। तो ये फिजिक्स में हमने यहाँ पे चेंज कर दिया है यहाँ पे। अब इसके बाद में हम क्या करते हैं, हम अपना चलते हैं प्रोड्यूसर में। यहाँ पे जाने के बाद में कुछ पोजीशन को हम चेंज करते हैं। यहाँ पे जो है हम चेंज करते हैं अपने वाई पोजीशन को, तो मैं इसको कुछ ऊपर तक लेके जाता हूँ जहाँ ताकि मैं इसको ऊपर से स्टार्ट कर सकूँ इजीली, ठीक है। मैं इसको इतना रखता हूँ यहाँ पे। उसके बाद में ये देखिए थोड़ा सा इसके ऊपर आ रहा है क्लिप के ऊपर, तो मैं थोड़ा सा और बढ़ा देता हूँ, मैं इसको थर्टी सिक्स कर देता हूँ। इसके बाद में हम जो है रेडियस थोड़ा चेंज करेंगे। रेडियस को हम यहाँ पे थोड़ा सा बढ़ा देते हैं, ठीक है। वाई रेडियस को भी हम थोड़ा सा बढ़ा देते हैं यहाँ पे। ओके, मैं इसको रखता हूँ और जेड रेडियस को भी हम थोड़ा सा यहाँ पे बढ़ा देंगे।
ठीक है, कुछ आपको अगर माइनर लगेगा कि कम या ज़्यादा करना है तो आप अपने क्लिप के अकॉर्डिंग भी उसको कर सकते हैं। बस यहाँ पे बर्थ साइज को जो मैं थोड़ा सा इंक्रीज कर देता हूँ, इसको मैं 4.0 कर देता हूँ। और जो है अपने जो है लॉन्गेविटी को भी हम जो है चेंज कर देते हैं। सो देखिए चेंजेस करने के बाद में आपकी क्लिप जो है कुछ इस तरीके से काम करेगी। ये देखिए आपको जो है स्नोफॉल का इफेक्ट यहाँ पे दिखना स्टार्ट हो गया है। आपको कुछ माइनर चेंजेस करने हैं तो आप अपनी जो भी आपकी रिक्वायरमेंट होगी, जो भी आपकी क्लिप की रिक्वायरमेंट होगी उसके अकॉर्डिंग कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ पे क्लिप भी इंपोर्ट करके दिखा देता हूँ। देखिए हम इंपोर्ट पे चलते हैं, एक क्लिप को यहाँ पे इंपोर्ट कर लेते हैं। सो क्लिप को ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेते हैं अपने इसमें, और यहाँ पे आने के बाद में ये देखिए क्लिप आपको दिख रही है, बट ये थोड़ी छोटी है तो मैं इसको इसके साइज के अकॉर्डिंग जो है इसको एडजस्ट कर देता हूँ। ये देखिए इसको मैंने एडजस्ट कर दिया है। अब हम जब इसको बिगिनिंग से देखेंगे तो ये हमको कुछ इस तरीके से दिखेगी। क्लिप आप चेंज कर सकते हैं, कुछ और भी आप क्लिप्स यूज कर सकते हैं। मैंने जस्ट आपको एग्जांपल दिखाया कि पार्टिकल का साइज आप छोटा बड़ा कर सकते हैं अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। बाकी चीज़ें भी आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। ये आ, मैंने अपनी क्लिप के अकॉर्डिंग इसको एडजस्ट किया है, आप अपनी क्लिप के अकॉर्डिंग इसको एडजस्ट कर लीजिएगा और स्नोफॉल का इफेक्ट आप जो है क्रिएट कर सकते हैं अपने आफ्टर इफेक्ट्स में ये मेथड यूज करके।